इंडॉर शहर में बदलते मौसम के चलते बीती शाम से रात तक घने कोहरे के कारण कई फ्लाइक प्रभावित हुई बैंगलूरू से इंडॉर आने वाले फ्लाइक कोहरे के रहते लेंग नहीं हो सकी इससे एहमदावाट डायवाट किया गया वहीं इसके अलावा दिल्ली मुंबई सहत अन्य रूटों की आने जाने वाली 11 फ्लाइक भी देरी से आई और गई इस कारण यात्रियों को परिशानी हुई जानकारी के मताबिक गो एरवेज की बैंगलूरू से रवाना हुई फ्लाइक को एहमदावाट डायवर्ट किया गया जिस समय ये फ्लाइक इंडॉर पहुची थी उस समय विजिबिलिटी काफी कम थी इस वज़े से फ्लाइक को डायवर्ट किया गया सुभा आट बजे के बाद मौसम साफ हुआ तब फ्लाइक तो किया वज़ा ही समानी हुई गो एरवेज की कोलकाता से इंडॉर आने वाली फ्लाइक तीन घंटे और एहमदाबाद इंडॉर करीब देड घंटे लेक रही विस्तादा की दिल्ली इंडॉर फ्लाइक आधे घंटे लेक रही एर इंडिया की मुंबई इंडॉर इंडिगो की नागपुर इंडॉर भी देरी से इंडॉर आए